आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का। आपका प्रश्न है दो सौ बाईस दशमलव छह ग्राम एथिलीन ग्लाइकॉल अर्थात C_(2)H_(4)OH का होल ट्वाइस तथा 200 ग्राम जल को मिलाकर प्रतिहिम मिश्रण बनाया गया। विलयन की मोललता की गणना कीजिए। यदि विलयन का घनत्व एक दशमलव शून्य सात दो ग्राम प्रति मिलीलीटर हो तो विलयन की मोललता निकालिए। ठीक है ना, तो आइए हम इस प्रश्न को हल करते हैं तथा इसके उत्तर को निकालते हैं। ठीक है ना, तो जैसा कि हमें यहाँ पर दिया है एथिलीन ग्लाइकॉल, ठीक है, तो इसका भार हमें कितना दिया है, वह दिया है हमें बाईस दशमलव वो दो सौ बाईस दशमलव छः ग्राम। ठीक है ना, किसका है ये, C_(2)H_(4)OH का होल ट्वाइस अर्थात एथिलीन ग्लाइकॉल का भार। ठीक है, और C_(2)H_(4)OH का होल ट्वाइस अर्थात एथिलीन ग्लाइकॉल का जो अणुभार होता है, ठीक है ना, अणुभार वह हमारा निकलेगा दो गुणे कार्बन का भार, ठीक है, प्लस एक गुणा चार गुणा एक है, ठीक है ना, चार गुणा एक, चार गुणा हाइड्रोजन का भार, एक होता है हाइड्रोजन का भार, ठीक है ना, चार गुणा हाइड्रोजन का भार प्लस दो गुणा ऑक्सीजन का भार प्लस दो गुणा हाइड्रोजन का भार। ठीक है ना, तो इसमें हम मान रखते हैं तो दो गुणा कार्बन का भार बारह प्लस चार गुणा ऑक्सीजन हाइड्रोजन का भार एक प्लस दो गुणा ऑक्सीजन का भार जो होता है सोलह होता है प्लस दो गुणा हाइड्रोजन का भार एक। तो जब हम इसको हल करते हैं तो इसका मान हमारा आता है बासठ। ठीक है, बासठ। ठीक, तो इस प्रकार से हमारा इसका अणुभार आ जाता है। तो अब जैसे कि क्या कह रहा है हमें, विलयन की मोललता ज्ञात करो पहले तो, ठीक है, अर्थात C_(2)H_(4)OH का होल ट्वाइस और एथिलीन ग्लाइकॉल की मोललता। ठीक है, तो मोललता जो होती है वह इस प्रकार से परिभाषित होती है, विलेय के मोल, ठीक है ना, विलेय के मोल बटे विलायक का भार किलोग्राम में, विलायक का भार किलोग्राम में। ठीक है ना, तो इस प्रकार से ये होती है मोललता। अतः जो विलेय है हमारे यहाँ पर एथिलीन ग्लाइकोल है तो इसके मोल क्या होंगे, मोल बराबर होता है हमारा भार बटे अणुभार। ठीक है ना, तो भार हमारा इसमें कितना था दिया हुआ दो सौ बाईस दशमलव छः बटे अणुभार हमने कितना निकाला, बासठ निकाला है। ठीक है, बटे विलायक का भार किलोग्राम में, तो विलायक हमें कितना दिया दो सौ ग्राम। ठीक है, तो किलोग्राम के लिए इसमें एक हज़ार से भाग करेंगे, अर्थात जब हम इसको हल करते हैं तो मोललता अर्थात स्मॉल एम का जो मान है वो निकल आता है हमारा सत्रह दशमलव नौ पाँच एम, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये हमारे विलयन की जो मोललता है वह निकल आती है, ठीक है। तथा अब जो इसी प्रश्न में हमसे दूसरा जो कह रहा है कि जो ये विलयन की मोललता निकालिए, ये तो निकल आया, और दूसरा कह रहा है घनत्व तो इतना हो तो विलयन की मोलरता निकालिए, ठीक है ना। तो हमें घनत्व कितना दिया है पहले हम लिख लेते हैं, ठीक है। घनत्व बराबर हमें दिया है एक दशमलव एक दशमलव शून्य सात दो, ठीक है, ग्राम प्रति एम एल दिया है, ठीक है। तो, तो जैसे कि हम जानते हैं द्रव्यमान बराबर आयतन गुणा घनत्व होता है, ठीक है, गुणा घनत्व, ठीक। तो अब हमें घनत्व दिया है तथा हमें जो आयतन हमें निकाल लें, ठीक है, और द्रव्यमान के एक बटे में चला जाएगा जब घनत्व तो हमें आयतन मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ से हम आयतन निकाल लेंगे, ठीक है, और आयतन निकल आएगा जब हमारा तो मोलरता क्या होती है, मोल प्रति लीटर, ठीक है। तो इस प्रकार से हम मोलरता को भी निकाल लेंगे। तो आयतन, ठीक है ना, आयतन निकल आता है अब हमारा एथिलीन, वो जो विलयन का आयतन, ठीक है ना, विलयन का आयतन बराबर हमारा क्या होगा, द्रव्यमान बटे घनत्व, ठीक है ना। तो द्रव्यमान हमें प्रश्न में कितना दिया है, चार सौ बाईस दशमलव छः, ठीक है, बटे और घनत्व तो हमारा कितना हो जाएगा, एक दशमलव शून्य सात दो, ठीक है। तो जो विलयन है इसका जो भार है वो हमारा 422 कैसे हो गया, ठीक है, इसको भी हम देखते हैं, ठीक है। तो जो हमारा विलयन का भार होगा, ठीक है, ये हमारा निकला है, यहाँ निकाल लेते हैं, विलयन का भार, ठीक है, ये हमारा बराबर है ग्लाइकॉल का भार, ठीक है, ग्लाइकॉल का भार प्लस, ठीक है, जल का भार, जल भार, ठीक है ना। तो जो ग्लाइकॉल का भार हमें दिया था वो कितना, दो सौ बाईस दशमलव छः दिया था, प्लस और जल का भार हमारा 200 ग्राम था, तो आ जाता है तो चार सौ बाईस दशमलव छः ग्राम, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये हमारा इसका मान निकला है, ठीक। इसको हल करते हैं तो हमारा मान आ जाता है तीन सौ चौरानवे दशमलव दो एक छः, ठीक है, दो एक छः एम एल, ठीक। तो इस प्रकार से हमारे इस पर जो आयतन है वह निकल आता है। तो इसको हम लीटर में परिवर्तित कर लेते हैं तो आएगा जीरो दशमलव तीन नौ चार दो एक छः लीटर, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमारा आयतन अर्थात वी आ जाता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमारे आयतन निकल आया। तो अब हम जो मोलरता है, ठीक है, उसको भी निकाल लेते हैं। तो एथिलीन, ठीक है ना, एथिलीन ग्लाइकॉल की मोलरता ठीक है, बराबर हमारी क्या होगी, एथिलीन ग्लाइकॉल के मोल अर्थात विलेय के मोल बटे आयतन लीटर में, ठीक है ना। तो विलेय के मोल हमारे कितने हैं, ये हमारे आए थे बाईस दशमलव वो दो सौ बाईस दशमलव छः बटे बासठ, ये हमारे इतने मोल थे, तथा जो आयतन निकला है वो हमारा कितना निकला है अब, ठीक है ना, तो हमारा आया है दशमलव तीन नौ चार दो एक छः, ठीक है। तो इस प्रकार से है। तो जब हम इसको हल करते हैं तो जो विलयन की मोलरता है जिसे हम कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है ना, वह आ जाती है हमारी नौ दशमलव एक एक एम, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये हमारी मोलरता, ठीक है ना, आ जाती है और हमारे प्रश्न का उत्तर पूर्ण होता है, ठीक है ना। तो आशा करता हूँ आप सभी को उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।